तो एलो एवरिवन कैसे हैं आप सब लोग उम्मीद करते हूं आप सब लोग हूंगे बढ़िया आपका फिर से स्वागत एक बार रिवार फ्रों माउंटेंस पे आज मैं थोड़ी सी देड़ सा उठाऊं करीब नौ बज रहें और एक काम करते हैं भूख लगी है तो सबसे प बना रही है यहां पे प्याज के प्टोड wines वख इंप रिससा होता है गृन वाला यह उससे बनते हैं उनको में श्कांगे के साथ जैसे पकोड़ बनते हैं को है सर्छे माइस है क्लैस से तो एक साना पड़ा है है कि तो यहां पर है और यह यहां पर आखिज-बेड़ य्ये विख लास दूद तो पड़ा-फड़ा मोग नास्ता करेंगे है बजी नास्ता हम कर चुके है और बगल पर ही मेरे दाधी लगी वई है आलू बोने पर अलो इतु है तो अलो पर अलो पाना घंग नहीं हूं और इसके बाद हम गोनो शो यू सम्थिंग यह है घर के खेतों में हुए गे हूं यह खेत से निकालने के बाद ऐसे होते है फिर जब इनको कूटा जाता है चौक में तो यह ऐसे होता है उटने के बाद फिर इसके बाद जब इनको चाना जाता है सुखाया जाता है दूप में तब यह ऐसे हो जाता है और लास्ट स्टेप में यह फिर ऐसे दिखते है एक्शुल अपने रंग रूप में घर के गे हूं अब इनको इसके बाद चक्की ले जाएं और कुछ इसमें से बचाके अगले साल बोने के लिए रखे जाएंगे हमारे घर के बगल पर जो चोटी से डिगी है तो आज उस पर पानी आ नहीं रहा तो एक काम करते हैं आज उपर गाउं में चलते हैं और वहीं से पानी लिए आते हैं तो यह जी सामने पर हमारी डिग दी क्लाइमिट चेंज और ग्लोबल वामिंग का जो एमपेक्ट है वह अब गाउं में भी दिखना स्टार्ट हो चुका है पानी देख रहो कितना कम आ रहा है पहले यहां उपर से एक यह पाइप हुआ करता था तब यह स्क्वायर हुआ करती थी राउंड नी तो यहां से भर- ताकि इसमें पानी भढ़ता रहे यह गाउं की जानवर गाई बैल जो भी इस रास्ते से होते हुए आते हैं ताकि वह इससे पानी पीते रहे यह खाली न रेग अभी भी तो चलो जी पानी भढ़ चुका है घर में रखते हैं इसको फटक से और यह रखा हमने एक एक मेरे माँ चौंसा कूठ रही है, मलग काली दाल जो कूठ नीटी पीस रही है, वो दिन के भाद के साथ चौंसा बनेगा आज, और भाद बनाने की डूटी अज मेरी है करीब शाम के और भाद मैंने खाया नी दिन में तो मैं लाया हूँ अपने लिए एक दो मैगी, मैजगी यूजुली मैं बनाता हूँ प्लेइन, यूमें को ऐसी प्लेइन मैगी ज्यादा पसंद है, तो मैगी खाएंगे, उसके बाद दूबा जाने वाले हम लोग फिर से, तादी के पास, और यह हमारा डबू है, तो जब भी हम कुछ भार पे खा रहे होते हैं, यह बल्कुल ऐसे बगल पर आके खड़ा हो जाता है, कि मेरे को भी चाहिए, काम करते हैं, थोड़ी सी मैगी देते हैं, इसको देखने, खाते है यह बैसे उरोडी के साथ खा लेता है, तो नो सुन लिया हैंगे में तो को मैगी दे रहा हुँआ है, जालो, तो अभी हमें दादी के घर पर दुवा और क्योंकि ये काटने आता है सबको तो दादी इसको बांदे की पहला उधर सामने जो पेड़ देख रहा है संतरे का उस पर और उसके बाद दादी के साथ थोड़ी बातें करेंगे आप और देख रहा हमा उसे हम आदेख रहा है और प्यांद से दो एक ये शेख और गादी इसका जाड़ी ओया है वजए प्यास वजए लगव़ीं युरुँण होग ru बाप्र झाल लेत पुम्सिंदाना और समसेट का नजारा और दादी के घर से आने के बाद अब हम लोग जा रहे हैं एक जगए आगे कहीं तो महां पर एक सुन्दर सी मूर्ती है गणिश भगवाद जी की एक पत्थर पर और इसको पेंट किया हुआ है जो जी अंदेर हो चुका है और यह सामने जो तीन बकरी के छोटे-छोटे बच्चे देख रहे हैं यह हैं पावन के यह पावन लाया था बोटिय लोगों से अब काफी बड़े हो गए और शेतान भी साइब आठ करीब रात के और हम लोग तैयारी करे आंने बाहर पर फदो बनाने की चुला हमने बारी लगाया हुए सामने मेरी माा बैठी हुए और गर्मियों में बाहर पर खाने बनाने का और खाने खाने का मज़ा ही कुछ और है और यह बगल पर मेरी ताई भी बैठी भी है रोटी बन दी ए सबकी फटाफट रोटी बनाते हैं रोटी खाते हैं उम्मीध आपको वीडियो पसंद आई होगी लाइक शेयर सब्क्राइब जरूर करें